फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ khopra pak की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे मैंने बनाया है मावे के साथ। ये एक ट्रेडिशनल मिठाई है जिसे हम बनाएंगे एकदम हलवाई वाले तरीके से। बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाने में केवल 10 मिनट का ही समय लगेगा, फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। तो इसे काटने से ही आपको पता पड़ रहा होगा कि ये मिठाई कितनी स्वादिष्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली है। तो मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, लेकिन इसके पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम नारियल का बूरा लिया है। ये Desicated Coconut powder है, ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। इसी के साथ मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मावा लिया है, जिसे खोया भी कहा जाता है। इसे मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है ताकि जब हम मिठाई बनाएं तो किसी तरह के इसमें कोई लम्स ना रहे। और अब मैंने यहाँ पर 200 ग्राम चीनी ली है। तो इसमें जो मिठास है आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर 200 ग्राम चीनी बिल्कुल परफेक्ट है। और 1 से 2 पिंच हम यहाँ पर डालेंगे Yellow food colour, ये आपके ऊपर है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मावे वाला khopra pak. तो इसके लिए एक पैन में मैंने चीनी डाली है, इसके अंदर हम डाल देते हैं पौना कप पानी। तो कप से देखा जाए तो ये डेढ़ कप के करीब चीनी थी, इसका आधा मैंने यहाँ पर पानी यूज़ किया है। तो इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी चीनी को पानी में घोल लेंगे। आप चाहें तो गैस का फ्लेम हाई रख के भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन लगातार चलाते हुए ही इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। तो अब आप देखेंगे चीनी पानी में यहाँ पूरी तरह से घुल चुकी है और चाशनी बनना शुरू हो चुकी है। लेकिन कुछ देर अब हम इसे और पकाएंगे। हमें यहाँ पर जो इसकी चाशनी है एकदम गाढ़ी सी चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पर मावे वाला khopra pak बना रहे हैं, तो इसलिए हमें इसकी चाशनी बिल्कुल गाढ़ी लेना है। एक बड़ा सा तार चाशनी में दिखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसके पहले भी मैंने आपके साथ khopra pak की रेसिपी शेयर की थी, लेकिन उसे मैंने बिना मावे के साथ बनाया था, तो बहुत सारे कमेंट थे मेरे पास, इसीलिए आज मैं आपके लिए मावे वाला khopra pak की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बिल्कुल ट्रेडिशनल मिठाई है और आज हम इसे बिल्कुल हलवाई की तरह बना रहे हैं। तो अब आप देख सकते हैं चीनी यहाँ पर सॉरी फ्रेंड्स, चाशनी यहाँ पर थोड़ी सी गाढ़ी होने लगी है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि चाशनी यहाँ पर परफेक्ट बनी है या नहीं। मैंने यहाँ पर गैस का फ्लेम हाई करके ही इसे पकाया है। तो इसकी जो 1 से 2 ड्रॉप है हम एक प्लेट में डाल लेते हैं। इस समय हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और कुछ देर के बाद हम इसे चेक करेंगे। जब हल्की सी ठंडी हो जाए तो अब हम देख लेते हैं चाशनी यहाँ पर बनी है या नहीं। तो आप देखेंगे चाशनी यहाँ पर पूरी तरह से गाढ़ी हो चुकी है। एक बार हम इसका तार लेके भी देख लेते हैं। तो उंगली और अंगूठे के बीच में हम इस तरह से लगा के देखेंगे, आप देखेंगे एक बहुत ही बड़ा सा तार निकल रहा है, यानी इसी तरह से हमें यहाँ पर इसकी गाढ़ी चाशनी लेना है।
तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ अच्छे से कलर के लिए Yellow food colour. आप चाहें तो यहाँ पर केसर का भी यूज़ कर सकते हैं, केसर से ये मिठाई और भी स्वादिष्ट लगती है। तो इसे डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अगर फूड कलर आप नहीं डालना चाहें तो इस मिठाई को आप वाइट भी रहने दे रहने दे सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पर आधी चम्मच इलायची पाउडर डाला है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम गैस को बिल्कुल बंद कर देंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे ये नारियल का बूरा। तो नारियल का बूरा डालने के बाद इसे अच्छे से हम चलाएंगे। इस बात का आप ध्यान रखें, गैस आप यहाँ पर पूरी तरह से बंद कर दें, नहीं तो जो चाशनी है बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो नारियल का बूरा डालने के बाद हम यहाँ पर ये मावा भी डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो काम है आप बिल्कुल फटाफट से कीजिए, क्योंकि चाशनी काफ़ी गाढ़ी है, नहीं तो ये इसमें ही जमने लग जाएगा। और अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच देसी घी। वैसे तो हमने इस मिठाई में घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करा है, लेकिन थोड़ा सा अगर हम घी डाल देंगे तो मिठाई जो है बहुत ही नरम बनेगी और साथ ही इसमें थोड़ी सी शाइनिंग आ जाएगी। तो इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक ट्रे को पहले से ही घी लगा के ग्रीस कर लिया था। इसके अंदर हम इस मिठाई को अच्छे से सेट कर देते हैं। तो आप अपने हाथों की सहायता से भी इसे अच्छे से सेट कर सकते हैं, यानी ऊपर से आप इसे बिल्कुल चिकना सा कर दीजिए। और अब हम यहाँ पर khopra pak बना रहे हैं, तो इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा खोपरा लगा देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े से पिस्ता लगा सकते हैं या बादाम की कतरन भी लगा सकते हैं, लेकिन जो ट्रेडिशनल मिठाई होती है khopra pak की, उसके ऊपर खोपरा ही लगाया जाता है। तो इसे भी हम थोड़ा सा इस तरह से सेट कर देंगे। और अब हम इसे जमने के लिए छोड़ देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी ये सेट कर सेट होने में। तो 15 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं ये मिठाई पूरी तरह से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसे कर लेते हैं कट। तो एक चाकू ले लेते हैं और चाकू की सहायता से इसमें कट के निशान लगा देंगे। तो इसके जो पीस है हमें बिल्कुल चौरस ही रखना है। तो काटने से ही आपको पता लग रहा होगा कि ये मिठाई जो है बहुत ही अच्छे से सेट हुई है, यानी जो इसकी चाशनी है बिल्कुल परफेक्ट है। तो दोनों तरफ से हम यहाँ पर इसे इसी तरह से कट कर लेते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाना बहुत ही आसान और साथ में इसमें जब मावे का टेस्ट आता है तो ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और अब हम इसके निकाल लेते हैं पीस। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसके पीस निकले हैं। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी मैं इसी तरह से नई नई रेसिपी लेके आती हूँ। अगर आप Bina mawa wala khopra pak की रेसिपी देखना चाहते हैं तो इसकी जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेक कीजिए, वो भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फ्रेंड्स, आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। रक्षाबंधन आ रहा है, रक्षाबंधन पे ये मिठाई सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।